के दोस्तों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। सुबह से मैंने देखा कि आप यहाँ पे मौजूद हैं इस केस में, क्योंकि मैं अपने चैम्बर से बाउंड हूँ कि I do not share any media की ब्रीफिंग्स में मैं ना हूँ, बट आज की प्रोग्रेस मैं आपको बता देता हूँ कि आज हमने एक बाईस ए की एप्लीकेशन फाइल की है, जिसमें अगेन हमने आई ओ को चेंज करने की दरख्वास्त दी है। ग्राउंड्स सारे आपके इल्म में हैं, क्योंकि लास्ट जो बाईस ए की एप्लीकेशन फाइल की गई थी उसमें सारे ग्राउंड्स बताए गए थे, जिब्रान साहब ने बड़ा डिटेल में आपको बताया था। बट जो एडिशनल ग्राउंड है that is one of the ossification report, जिसके आने के बाद एज डिटरमाइंड हो चुकी है। अब एज डिटर्मिनेशन के फ़ौरन बाद जो है एक एडिशनल हमारा ग्राउंड ये बनता है। And the other thing is, जिस तरीके से आई ओ ने मीडिया पे ब्रीफिंग्स नंबर वन और मिसलीड करने की कोशिश की है, और आज हमारा बाईस ए की जो है प्रोसीडिंग्स वो एडमिट हुई है और सोलह तारीख मतलब परसों की डेट है फोर्थ ए डी जे के सामने। And this is all for now.
अदालत ने पहले दरखास्त मुस्तरद की थी इस ग्राउंड पे कि अब चलान ज़िमनी चलान आना है, उसकी अपील दायर करने का भी फोरम मौजूद है, तो चलान तो आया नहीं है, तफ्तीशी अफसर की मजीद उसकी नीयत का अंदाज़ा नहीं है, तो इतनी जल्दी दरखास्त क्यों दायर की?
नहीं, ऐसा नहीं है। अगर ऑर्डर आप पढ़ेंगे तो उसका लास्ट ऑपरेटिव पार्ट जो है उसमें ossification was one of the grounds, जिसको मद्देनज़र रखते हुए इसको प्री मैच्योर करार दिया गया था। और अभी वही लर्नेड जज जो हैं इस प्रोसीडिंग्स को सुनेंगे और वो जो ऑसिफिकेशन रिपोर्ट की हद तक मामला था वो रिपोर्ट आ चुकी है और वो अब तो पब्लिक भी है, सबके इल्म में है। उस वजह से सारी चीज़ें फिर से अट्रैक्ट हो रही हैं। और अगेन ट्रायल court में जैसे प्रोसीडिंग्स का आपको इल्म है कि बीस और इक्कीस तारीख को केसेस लगे हुए हैं, जिसमें नीचे ट्रायल court में आपकी सप्लीमेंट्री चलान भी आना है।
अच्छा, थोड़ा ये बताइएगा मैं नाज़रीन को कि क्या कानून में किसी भी तफ्तीशी अफसर को केस से।
ये बारहा जिब्रान साहब ने आ, कहा है क्योंकि सब जुडिस है मैटर, ठीक है ना। आप ये चीज़ अप्रिशिएट करेंगे, जब कोई केस प्रोसीडिंग्स ट्रायल पेंडिंग होता है ना, उस टाइम पे किसी भी किस्म के बयानात मीडिया को नहीं दिए जाते, कहीं ना कहीं इस चीज़ से बायसनेस या गलत इंप्रेशन जाता है। और प्रोफेशनली स्पीकिंग उनका काम है इन्वेस्टिगेशन करके चीज़ें रिकॉर्ड court के सामने पेश करना, and then it is the court जिनको डिटरमाइन करना है कि केस में आगे की फेट क्या है। एंड।